Hello students, तो स्टूडेंट्स हम लोग अपना आज की, अपनी आज की साइंस की क्लास स्टार्ट करते हैं। हम अपना चैप्टर नंबर टू जो क्या था, कंपोनेंट ऑफ फूड को ही आज की क्लास में कंप्लीट करेंगे। तो हमने कंपोनेंट ऑफ फूड में ये जाना था कि भाई हम जो खाना खा रहे हैं उसमें हम क्या-क्या इंटरेस्टिंग चीज़ें खा रहे हैं, हमें पता ही नहीं था। तो हमने पाँच के बारे में पढ़ा था कि आपके पाँच मेजर न्यूट्रिएंट्स हैं जो आपके फूड में प्रेजेंट होते हैं। हमने उन पाँचों को वन बाय वन डिटेल में पढ़ लिया है। अब उन पाँच कंपोनेंट्स के अलावा भी हम कुछ चीज़ें खा रहे हैं या फिर पी रहे हैं जिसके बारे में हम आज की क्लास में डिस्कस करेंगे। तो वो क्या है, डाइटरी फाइबर और रफेज। हम और क्या खाते हैं खाने में, डाइटरी फाइबर्स को भी खाते हैं और रफेज, ये दोनों एक ही चीज़ है। डाइटरी फाइबर बोल लो या रफेज बोल लो, दोनों एक ही चीज़ के नाम है। तो अब ये क्या चीज़ है आज हम ये जानते हैं। Undigestible fibrous material of food is known as roughage. देखो जो आपका फाइबर्स मटेरियल होता है यानी कि रेशे टाइप का होता है जो आपका डाइजेस्ट नहीं हो पाता, उसे हम कहते हैं रफेज। अब देखो जैसे कि मैंने बोला वो डाइजेस्ट नहीं हो पाता, तो अब आप लोग का क्वेश्चन हो सकता है कि मैम अगर वो डाइजेस्ट नहीं हो पा रहा है, वो ऐसा का ऐसा हमारी बॉडी से बाहर आ रहा है, तो फिर रफेज खाने का फ़ायदा क्या है? तो हम ये भी जान लेते हैं। Although it is not a nutrient, हमारा रफेज कोई न्यूट्रिएंट नहीं है, बट फिर भी it is an important part of our food, लेकिन उसके बावजूद ये क्या है, हमारे खाने का बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। We get dietary fibre from vegetable. अब हमें ये डाइटरी फाइबर मिलता कहाँ से है? वेजिटेबल से मिलता है, होल ग्रेन यानी अनाज से मिलता है, पल्सेस यानी कि दालों से मिलता है, और फ्रेश फ्रूट यानी कि हमें ताज़े फलों से मिलता है। They simple, they simple add bulk to our body and help to rid the undigestible food. अब देखो ये किस काम आता है रफेज, जो हम खाना खाते हैं और वो पच जाता है यानी कि डाइजेस्ट हो जाता है, तो ये रफेज हमारा क्या करता है, उसको स्मूथली हमारी बॉडी से निकालने में हेल्प करता है। जो हम लोग मॉर्निंग में सब फ्रेश होते हो तो बेटा ये रफेज की वजह से ही होता है कि आप लोग का जो भी बल्क है वो ईजिली आपकी बॉडी से रिलीज़ हो जाता है। Roughage help in the retention of water and easy digestion of food by adding bulk to the food. अब रफेज क्या करता है, जो आपके पानी की कमी हो जाती है बॉडी में जिसकी वजह से डाइजेशन नहीं हो पाता, उसे रोकता है, ईजी डाइजेशन कर देता है और हमारे खाने में बल्क डाल देता है। बल्क यानी कि एक ऐसी चीज़, एक फ्लो डाल देता है जिससे कि हमारी बॉडी का जो भी वेस्ट है वो बहुत आराम से बाहर निकल जाता है। It helps in easy and regular movement of bowel. जो हमारी बॉडी का वेस्ट है जो कि ईजीली हमारी बॉडी से बोवल फॉर्म में बाहर निकल जाता है और हमें कॉन्स्टिपेशन से बचाता है। कॉन्स्टिपेशन क्या होता है, इसे हिंदी में बोलते हैं कब्ज, जिससे आप लोग वॉशरूम वगैरह जाते हो तो आप काफ़ी प्रेशर लगाते हो, उसके बाद भी आपको प्रॉब्लम आती है अपना वेस्ट बाहर निकालने में, तो उसे हम कहते हैं कॉन्स्टिपेशन। तो ये रफेज आपको क्या करता है, कॉन्स्टिपेशन से रोकता है।
It also reduces excess of acidity in the stomach. और साथ में हमारे पेट में एसिडिटी ना हो उससे भी हमें रफेज बचाता है। तो इसीलिए देखो रफेज इतना इंपॉर्टेंट काम कर रहा है, इसीलिए रफेज को भी खाना बहुत ज़रूरी है। तो अब हम जान लेते हैं पानी के बारे में, पानी क्यों ज़रूरी है। Water is essential for life. पानी हमारे लिए बहुत ज़रूरी है क्योंकि about seventy percent of our body weight is water. हमारी जो हमारा जो शरीर है उसमें सेवेंटी परसेंट जो वज़न है वो किसकी वजह से है? पानी की वजह से है। It works like means of transportation in our body. ये किस तरीके से काम करता है? जैसे हमारे ट्रांसपोर्ट के चीज़ें होती है ना, एक जगह से दूसरी जगह पे ले जाता है, ये बिल्कुल उस तरीके से काम करता है। अब उस तरीके से कैसे काम करेगा ये? It carries various nutrient throughout the body. अब ये किसका ट्रांसपोर्ट कर रहा है? न्यूट्रिएंट्स का। हमारे न्यूट्रिएंट जो हैं वो बॉडी के हर कोने तक कौन ले जाता है? वाटर ले जाता है। It also dispose the body of waste present in it. जो हमारी बॉडी में वेस्ट होता है, जैसे कुछ को यूरिन फॉर्म में निकाल देता है, कुछ को स्वेट यानी पसीने की फॉर्म में बाहर निकाल देता है। It is also useful in digestion of food as it break the complex food molecule into simpler one. और ये हमारे खाने को पचाने में यानी डाइजेस्ट करने में भी हेल्प करता है। जो भी हम खाना खाते हैं उसे सिंपल छोटे छोटे टुकड़ों में कन्वर्ट कर देता है, जिसकी वजह से हमें डाइजेस्ट करने में उसे ईजी हो जाता है। We should drink a lot of water after running, playing और doing any hard physical exercise और एक्टिविटी। हमें बहुत ज़्यादा अमाउंट में पानी पीना चाहिए, ज़्यादा पानी पीना चाहिए जब हम भाग के आते हैं, खेलते हैं या कोई भी एक्सरसाइज करते हैं, क्योंकि उस दौरान क्या होता है हमारी बॉडी से पसीने की फॉर्म में, देखो अगर हम भाग के आते हैं तो हमें पसीना होता है ना, तो पसीना हमें बहुत ज़्यादा निकलता है, जिसकी वजह से हमारी बॉडी में पानी की कमी हो सकती है। तो इसे रोकने के लिए हमें ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीना चाहिए। We take in water mainly by drinking. हमारी बॉडी में ज़्यादातर पानी कहाँ से आता है? हम पानी को पीते हैं, ड्रिंकिंग की वजह से आता है। However there is plenty of water is most solid food. ज़्यादातर क्या होता है, जो आपका प्लेंटी ऑफ वाटर है, मतलब however there is plenty of water is most solid food. अब आपका देखो जो सॉलिड फूड है उसमें भी ज़्यादातर मात्रा में आपका पानी मिला होना चाहिए। Ninety percent of lettuce and cabbage is water. अब देखो जैसे कि आपका लेक्ट्यूस हो गया, गोभी हो गई, और या फिर एंड इवन ब्रेड। अब जैसे आपका ब्रेड हो गया, इसमें भी कम से कम फोर्टी परसेंट आपका क्या होता है, पानी कंटेन होता है, पानी इसके अंदर होता है। Some animals get all their waste from solid food. कुछ एनिमल के जो एनिमल्स होते हैं वो अपना जो some animals get all their water from solid food. अब जो एनिमल्स होते हैं वो अपना सॉलिड फूड में से ही क्या करते हैं, अपने अपने अंदर अपनी बॉडी में पानी की कमी को रोकते हैं। नेवर ड्रिंक वाटर, वो पानी नहीं पीते। देखो कुछ जानवर ऐसे भी होते हैं कि कभी पानी नहीं पीते फिर भी उनकी बॉडी में पानी होता है। ऐसा क्यों? क्योंकि जो उन्होंने फूड खाया है उसके अंदर पानी का, पानी की कंपोजिशन होती है।
जैसे कि देखो आप कोई सब्जी उगाते हैं तो आप फसलों को पानी डालते हैं तो उसी तरीके से न्यूट्रिएंट बन के उसमें स्टोर हो जाता है। But human being normally drink, uh, need to drink about 1.5 litres of water every day. अब हमें एक दिन में ह्यूमन बींग्स को कितना पानी पीना चाहिए? कम से कम डेढ़ लीटर पानी पीना चाहिए। तो अब हम कर लेते हैं, चलो हमने पानी के बारे में भी जान लिया, पानी भी इम्पॉर्टेंट हो गया। तो अब हम करेंगे बैलेंस डाइट। बैलेंस डाइट क्या होती है? The food we take every day, जो खाना हम रोज़ खा रहे हैं, जैसे कि दाल हो गई, रोटी हो गई, चावल हो गया, दही हो गई, सब्जियाँ, फ्रूट्स, दूध, ये सारे हमारे खाने में होते हैं। हम लोग खाते हैं ना अपनी डेली लाइफ में, भाई सब्जी खाते हैं, रोटी खाते हैं, कोई भी फ्रूट खा लिया, दूध पी लिया। तो we need all essential nutrient, हमें एक नहीं, हमें सब न्यूट्रिएंट्स की ज़रूरत होती है। ऐसा तो नहीं है ना कि हम सिर्फ कार्बोहाइड्रेट खाएंगे तो हम हमारी लाइफ चलती रहेगी। हमारी लाइफ में कार्बोहाइड्रेट भी ज़रूरी है, प्रोटीन भी ज़रूरी है, फैट भी ज़रूरी है, हर चीज़ की इक्वल अमाउंट में ज़रूरत है। पानी की भी ज़रूरत है और डाइटरी फाइबर की भी ज़रूरत है। क्यों है, हमें अभी हमने पढ़ लिया। अगर हमारी बॉडी को एक्टिव रहना है, हेल्दी रहना है, तो हमें सारे न्यूट्रिएंट, पानी और साथ में डाइटरी फाइबर भी लेना है। द अब बैलेंस डाइट क्या है, देखो उसकी डेफिनेशन यहाँ पे है। The diet which contain all essential nutrition nutrient in right proportion is called balance diet. Balance diet क्या है? जो आपके सारे ज़रूरी न्यूट्रिएंट्स हैं वो आपके फूड में प्रे-, प्रेजेंट रहे एक राइट प्रपोर्शन में। राइट प्रपोर्शन यानी जितना आपको ज़रूरत है उतने अमाउंट में प्रेजेंट रहे, उसे हम कहेंगे balance diet. It varies person to person depending upon sex, age group and profession. अब बैलेंस डाइट ऐसा नहीं है कि सब ह्यूमंस की सेम होगी। बैलेंस डाइट किसके बेस पे होती है? सेक्स के बेस पे, यानी कि सेक्स आपका ये है कि आपका जेंडर क्या है, आप मेल हो या फीमेल हो। तो बैलेंस डाइट आपके इस पे भी वो करेगी वैरी कि अगर आप मेल हो तो आपकी बैलेंस डाइट अलग होगी, फीमेल हो तो अलग होगी। एज ग्रुप यानी कि उम्र। अब देखो जैसे आप बच्चे हो तो आप कम खाना खाते हो, आप अपने कंपेयर करेंगे अपने पेरेंट्स के साथ तो उनका उन, आपके कंपेयर में उन्हें थोड़ा ज़्यादा फूड की आवश्यकता होती है। तो एज ग्रुप पे भी वैरी करता है और साथ में प्रोफेशन पे भी, काम क-, जिस तरह का हम काम करते हैं उस तरीके से भी हमारी बैलेंस डाइट बनती है। चलो मैं आपको थोड़ा समझा देती हूँ। अब देखो जैसे कोई मजदूर है, कोई लेबर है, वो दिन रात मतलब कितना दिन भर काम करते हैं, थक जाते हैं, तो उनके में बैलेंस डाइट में क्या चाहिए, उन्हें कार्बोहाइड्रेट की मात्रा ज़्यादा चाहिए, क्योंकि उनका पूरा काम एनर्जी वाला है और एनर्जी कौन देगा, कार्बोहाइड्रेट देगा। तो इसीलिए हर पर्सन की बैलेंस डाइट अलग होती है। If a diet consist of single or very few foods item then food will be incomplete or unbalance, no matter what the food is, because no single food contain all various nutrient we need right proportion for living. देखो इतना सारा मैंने पढ़ दिया, अब मैंने आपको समझाती हूँ क्या बोल रही है।
देखो, सबसे फ़ायदेमंद चीज़ क्या है खाने में? चलो हम रोटी का एग्जाम्पल ले लेते हैं। चलो रोटी में हमारा कार्बोहाइड्रेट है। तो बच्चों देखो, हमें हमारे खाने में ऐसा नहीं है कि एक ही फ़ायदेमंद चीज़ खानी चाहिए, हमें तरह तरह के डिफरेंट फूड आइटम खाना चाहिए ताकि हमारी बॉडी में डिफरेंट न्यूट्रिएंट जा सके। अगर हम सिर्फ रोटी खाएंगे तो हमारी बॉडी में सिर्फ कार्बोहाइड्रेट जाएगा, जिसकी वजह से फ़ैट की कमी हो जाएगी, प्रोटीन की कमी हो जाएगी, विटामिन्स की कमी हो जाएगी, मिनरल्स की कमी हो जाएगी और हम बीमार पड़ जाएंगे। तो कोई फ़ायदा तो हुआ नहीं हमें एक फ़ायदेमंद चीज़ खाने का भी। फ़ायदा तभी होगा जब हम सारे न्यूट्रिएंट्स को बैलेंस करके खाएंगे, यानी कि जितनी हमें ज़रूरत है सबको हम बैलेंस करके खाएंगे, तभी हमारी बॉडी में उसका असर होगा। अगर किसी भी फूड आइटम में हमारा एक भी न्यूट्रिएंट की कमी हो जाती है तो वो हमारा खाना कैसा रहेगा, इनकम्प्लीट बोलेंगे या फिर अनबैलेंस्ड बोलेंगे। जैसे कि देखो यहाँ पे एक एग्जाम्पल दिया है, consider a person living on meat and bread. अब आप आ, सोचो कि कोई पर्सन है जो कि मीट और ब्रेड सिर्फ ये दो चीज़ खा के रह रहा है, मतलब वो सिर्फ ये दोनों चीज़ें ही खा रहा है और इसके अलावा कुछ नहीं खा रहा। Both meat and bread lack vitamin A C D. अब विटामिन ब्रेड में और मीट में दोनों में ही क्या है, विटामिन की कमी है। कौन सी कमी है, ए सी और डी, और साथ में लो इन कैल्शियम, और साथ में ब्रेड और मीट में कैल्शियम की भी कमी है। मीट लैक रफेज, अब मीट के अंदर आपका रफेज भी नहीं होता। Some amount of food, some amount of which is provided by the bread. अब ब्रेड में तो कुछ प्रेजेंट, कुछ टाइप का रफेज है लेकिन मीट में नहीं है। The diet will therefore not be complete. अब उसकी ये डाइट कंप्लीट नहीं है क्योंकि उसके अंदर क्या क्या चीज़ें नहीं है, फ्रूट नहीं है, दूध नहीं है, सब्जियां नहीं है, तो इन सब का जो हमारा न्यूट्रिएंट है वो वो पर्सन कंज्यूम नहीं कर पाएगा। So a balance diet must contain all food item from each of the following food group. आपका जो भी फूड ग्रुप है, आप कुछ भी खा रहे हो, उसके अंदर बैलेंस डाइट का होना बहुत ज़रूरी है। इसका क्या मतलब हुआ कि आपको ऐसा नहीं है कि कोई फ़ायदेमंद चीज़ खा रहे हो तो आपको फ़ायदा करेगा, आपको फ़ायदा तभी करेगा जब आप एक बैलेंस डाइट लेंगे, यानी कि फ्रूट्स, रोज़ फ्रूट्स खाएंगे, दूध पिएंगे, सब्जियां खाएंगे, तभी आपकी बॉडी में उसका असर होगा। तो अब देखो हमने क्या जाना, हमने बैलेंस डाइट के बारे में जाना और बैलेंस डाइट हमारे लिए कितनी ज़रूरी है ये भी, क्योंकि अगर हम अपना फूड ढंग से नहीं खाएंगे तो हमारे अंदर क्या हो जाएगा, एक ना एक चीज़ की कमी हो जाएगी। तो स्टूडेंट्स आज की क्लास में इतना ही। आज आप इसको रीड करेंगे और आपको देखो अब मैंने जैसा कि बोला अगर आप बैलेंस डाइट नहीं लेंगे तो आपके अंदर किसी ना किसी न्यूट्रिएंट की कमी हो जाएगी। तो अब वो न्यूट्रिएंट की कमी कैसे होगी वो हम अपनी कल की क्लास में डिस्कस करते हैं। देखो हमारा नेक्स्ट फूड यही है, disease cause due to deficiency of nutrient. किसी भी न्यूट्रिएंट की कमी से होने वाली बीमारियों के बारे में हम अपनी नेक्स्ट क्लास में डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो आज की क्लास में इतना ही। आई होप आपको ये समझ में आया होगा। बहुत इजी था, रफेज भी, वाटर भी और साथ में बैलेंस डाइट भी। तो students, good bye for today, have a nice day to all of you and thank you so much.